Operation Ganga से अब देश की वायुसेना भी जुड़ चुकी है और यूक्रेन से भारतीयों की वापसी के लिए अब तक वायुसेना की तीन फ्लाइट हिंडन एयरवेज से उड़ान भर चुकी हैं। वायुसेना ने बड़े ट्रांसपोर्ट विमान सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर को इस काम में लगाया है, जिसके बाद यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने में आसानी होगी। तो ये तीन तस्वीरें टेलीविजन के माध्यम से आप देख सकते हैं। फ्लाइट नंबर वन जो सुबह चार बजे रवाना हो चुकी है हिंडन एयरवेज से, और जो दूसरी तस्वीर देख रहे हैं आप फ्लाइट नंबर टू की वो, और फ्लाइट नंबर थ्री यानी कि तीसरी तस्वीर, ये दोनों फ्लाइटें एक साथ रवाना हुई हैं। फिलहाल जो हिंडन एयरवेज से सुबह चार बजे फ्लाइट रवाना हुई थी वो रोमानिया के लिए निकली है। और अगर हम जो मंत्रियों की बात कर रहे थे जो पड़ोसी देश पहुंचे हैं, तो ऐसे में वो मंत्री भी इन्हीं फ्लाइटों के जरिए पहुंचे हैं। स्पर्श हमारे सहयोगी लाइव हमारे साथ जुड़ गए। स्पर्श, जिस तरह से महायुद्ध जारी है, फ्लाइटें निकली हैं Operation Ganga के तहत, ये कहना कतई गलत नहीं होगा कि लगातार भारतीयों को, छात्रों को निकालने के लिए कवायद तेज है।
देखिए बिल्कुल इवैक्यूएशन प्रोसेस जो है वो भारत सरकार की तरफ से अब तेजी से कहीं ना कहीं किया जा रहा है Operation Ganga के तहत। और हम देख रहे हैं कि किस तरीके से अब भारतीय जो वायुसेना है उसको भी जो है इससे जोड़ा गया है। सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर जो प्लेन है उसको जो है भारत की तरफ से जो है रवाना किया गया है। इसमें खासियत यह है कि अब इसमें जो है एक साथ कई सारे छात्र जो है वो आज जो है एक साथ वापस आते हुए जो है नजर आएंगे। तीन देशों जो यूक्रेन से जुड़ते हुए जो है आसपास के जो है नजर आते हैं, पोलैंड, हंगरी और रोमानिया, वहां पर ये जो है तीन ग्लोब मास्टर जो है जाते हुए नजर आ रहे हैं। सुबह चार बजे एक फ्लाइट निकल चुकी है और दो फ्लाइटें अब से कुछ ही देर पहले जो है निकलती हुई जो है नजर आई है। इसके अलावा भी कुछ जो आ, जो आ, जो जो एयर इंडिया की फ्लाइट है और जो कुछ प्राइवेट जो फ्लाइट्स हैं वो भी जो है जो है अलग अलग जो देश है वहां पर जाती हुई नजर आई है। ऐसे में आज की अगर हम बात करते हैं तो कुल मिलाकर छह से सात फ्लाइटें ऐसी शेड्यूल है जो कि भारत वापस आती हुई जो है नजर आएंगी। तीन फ्लाइटें अब तक जो है भारत वापस आ चुकी है जो कि रोमानिया से आई है और पोलैंड से जो आई है और एक हंगरी से फ्लाइटें आई है। इन तीनों ही फ्लाइटों की बात करें तो केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह, इसके अलावा स्मृति ईरानी और जो एक और अन्य केंद्रीय मंत्री है राजीव चंद्रशेखर, उनकी तरफ से इनकी अगुवाई जो है की गई है। ऐसे में हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से अब जो Operation Ganga है उसको फुल फ्लैश तरीके से भारत सरकार जो है चलाती हुई नजर आ रही है और इसके लिए भारतीय सेना की जो मदद है वो भी भारत सरकार की तरफ से ली गई है। चार केंद्रीय मंत्रियों को जो है अलग अलग यूक्रेन के आसपास के जो देश है वहां पर भेजा गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया रोमानिया और जो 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 मोल्दोवा है उसकी जिम्मेदारी कहीं ना कहीं जो है संभालते हुए नजर आ रहे हैं। मोल्दोवा को लेकर हमारे पास ये जानकारी आई थी, थी कि वहां पर जो छात्र हैं उनको परेशानियों का सामना करना कहीं ना कहीं जो है बॉर्डर पार करने के लिए करना पड़ रहा है, लेकिन अब जब ज्योतिरादित्य सिंधिया वहां पर गए हैं तो उन्होंने जो है पूरी तरीके से वहां पर बातचीत की है और अब जो है कहीं ना कहीं भारतीय छात्रों को जो है बॉर्डर जो है आसानी से पार होता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आ, जो जनरल रिटायर वीके सिंह है वो जो है पोलैंड की जिम्मेदारी जो है संभालते हुए नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से दो अन्य जो मंत्री हैं वो भी अपनी अपनी जिम्मेदारी जो है संभालते हुए नजर आ रहे हैं, ताकि जल्दी से जल्दी जो भारतीय छात्रों का इवैक्यूएशन है वो कहीं ना किया किया जा सके। इसके अलावा जानकारी ये कि लगभग बीस हजार के आसपास जो छात्र हैं वो यूक्रेन में जो है रहते थे, जो मेडिकल की पढ़ाई करते थे या फिर अन्य जो नागरिक थे, जिसमें से बारह हजार के आसपास जो छात्र और नागरिक हैं वो अभी तक जो है यूक्रेन को जो है छोड़ चुके हैं, यानी 60 परसेंट के आसपास जो जो भारतीय नागरिक और छात्र हैं वो जो है छोड़ चुके हैं और 40 परसेंट ऐसे अभी भी हैं जो यूक्रेन में कहीं ना कहीं फंसे और उनको निकालने के लिए भी भारत सरकार जो है इवैक्यूएशन का प्रोसेस तेज करते हुए नजर आए। लेकिन निश्चित तौर पर खार्किव में जो छात्र फंसे हैं, अब चूंकि खार्किव में तनाव आज का जो माहौल है वो लगातार बनता हुआ नजर आ रहा है, उनको किस तरीके से भारत सरकार निकालेगी ये कहीं ना कहीं बड़ी चुनौती जो है देखने को मिले। लेकिन जिस तरीके से कीव को लेकर भारतीय सरकार की तरफ से यानी एम्बेसी की तरफ से जो जो जानकारी दी गई कि अब कीव में कोई भी छात्र मौजूद नहीं है, ये कहीं ना कहीं भारत सरकार के लिए एक बड़ी राहत की बात है, क्योंकि कहीं ना कहीं कीव जो है अब सेंटर ऑफ जो कहा जा सकता है कि वॉर का जो है बनता हुआ नजर आ रहा था।
बिल्कुल, जिस तरह से अहम जानकारी स्पर्श आपने दी और दर्शकों तक पहुंचाई, ये देखना बहुत अहम होगा। Operation Ganga के तहत लगातार जो भारतीय छात्र हैं उन्हें बाहर निकालने की कवायद जो है वो तेज हो गई है। चलिए, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।